हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे पुल्ली कन्वेयर के बारे में, जिसे कि ड्रम पुल्ली कन्वेयर भी कहा जाता है। कन्वेयर कन्वेयर एक मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट होता है जिसकी सहायता से किसी भी प्रोडक्ट को, चाहे वो फाइनल प्रोडक्ट हो या फिर रॉ मटेरियल हो, उसे एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट किया जाता है। कन्वेयर अलग अलग डिजाइन्स के होते हैं अलग अलग टाइप्स के होते हैं। इस वीडियो में हम पुल्ली कन्वेयर के बारे में जानेंगे, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। तो ये है हमारा ड्रम पुल्ली कन्वेयर। नाम से ही क्लियर है, ऐसा कन्वेयर जिसमें ड्रम पुल्ली है। लेकिन इसकी खासियत ये है कि इस कन्वेयर में और किसी चीज़ का इस्तेमाल नहीं किया गया है। जैसे नॉर्मल कन्वेयर बेल्ट में आपका रबर के बेल्ट का इस्तेमाल किया जाता था और वो पुल्ली के अराउंड में घूमे रहते थे, लेकिन यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ पुल्लीज का इस्तेमाल किया गया है। हर एक मीटर के डिस्टेंस पर 800 mm के डिस्टेंस पर पुल्ली लगी हुई है, एक प्लेटफॉर्म बना हुआ है, उसमें नंबर ऑफ पुल्लीज लगी हुई हैं और उसके ऊपर हॉट बिलेट, यहाँ पर आप देखे होंगे अभी एक बिलेट जो है हॉट बिलेट, उसे शिफ्ट किया जा रहा है, क्योंकि पुल्ली जो है वो मेटल की बनी हुई है और इसका फ्रेम ऐसा बनाया गया है कि जो बिलेट है वो एक जगह से दूसरी जगह जाए और पुलिस की जो डायरेक्शन है वो सारे पुल्ली की डायरेक्शन जो है वो एक ही डायरेक्शन में होती हैं। अब हम बात करेंगे, आप देख सकते हैं काफ़ी लंबा कन्वेयर है ये, और इस कन्वेयर बेल्ट का देखिए यहाँ पर मैं ओपनिंग ओपन हुआ हिस्सा आपको दिखाता हूँ। ये देखिए सारे पुलिस जो हैं वो एक आरपीएम पे घूम रहे हैं और इन्हें पावर मिल रहा है मोटर से। मोटर जो ये पुल्ली है इसके सामने में वी बेल्ट पुल्ली लगा हुआ है और वी बेल्ट पुल्ली आपस में इंटरकनेक्टेड है, बीच बीच में स्टेशंस बना बनाए गए हैं इसमें, जिसमें कि पावर सप्लाई किया जा रहा है। बीच बीच में से हर 10-12 पुल्ली में से एक पुल्ली को पावर दिया जा रहा है, जबकि बाकी के जो पुल्लीज हैं वो वी बेल्ट के थ्रू इंटरकनेक्टेड हैं, जिसकी सहायता से वो घूम रहे हैं। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर, ये देखिए ये यहाँ पर मोटर लगा हुआ है और ये वी बेल्ट से इस पुल्ली को घुमा रहा है, ड्राइव पुल्ली, और बाकी की जो ड्रिवन पुल्ली है वो इस तरह से घूम रहे हैं। फिर नेक्स्ट स्टेशन आ गया है, दूसरे स्टेशन पे फिर से यहाँ पर मोटर है, ये मोटर का स्टेशन है जो छोटा सा हट जैसे बना हुआ है, और फिर आगे की पुलिस जो है उसके साथ इंटरकनेक्टेड है वी बेल्ट के थ्रू। फिर आगे में डिस्टेंस में ये देखिए यहाँ पर फिर से एक मोटर का प्लेटफॉर्म आ गया है, ये जो छोटा सा दिख रहा है इसके अंदर मोटर है। फिर आगे ऐसे करके पूरे थ्रू आउट लेंथ में हर 10-12 कन्वेयर के बीच में एक ड्राइविंग मोटर लगा हुआ है पुल्ली के साथ और बाकी की पुल्लीज में वी बेल्ट पुल्ली लगे हुए हैं। हर पुल्ली के दोनों साइड में बेयरिंग और ब्लॉक्स लगे हुए हैं उनके शाफ्ट में और वो एक प्लेटफॉर्म में इस तरह से फिक्स है। सारे पुल्लीज जो है वो आपस में पैरेलली कनेक्टेड हैं। एक प्लेटफॉर्म पे एक रेल है उसके ऊपर में आप देख सकते हैं यहाँ पर पुलिस जो है वो घूम रही है और इस तरीके से हॉट मटेरियल को, हॉट बिलेट है, उसे डायरेक्ट शिफ्ट कर दे रही हैं। तो यहाँ पर दोस्तों ये जो कन्वेयर बेल्ट है इसे बनाया गया है सीसीएम कंटिन्यूअस कास्टिंग मशीन, जहाँ पर डायरेक्ट बिलेट बन रहा है। उस बिलेट को वहाँ से डायरेक्ट रोलिंग मिल में ट्रांसपोर्ट करने के लिए इस कन्वेयर को बनाया गया है। तो आप समझ गए होंगे कि हॉट मटेरियल को कन्वे करने के लिए यहाँ पर पुलिस का इस्तेमाल करके एक कन्वेयर बेल्ट बनाया गया है और इसीलिए ये अपने आप में एक अलग तरह का कन्वेयर है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। कन्वेयर बेल्ट से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो मेरे चैनल पर अपलोडेड हैं, आप चाहें तो जा करके देख सकते हैं। अगर एक परसेंट भी वीडियो हेल्पफुल लगी हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरूर करें। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।